हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे फिर से ICICI Securities की। ICICI Securities जो अच्छा खासा मोमेंटम में था, नीचे के लेवल से अच्छी वेल्थ भी क्रिएट करके दी थी। लगभग दो सौ रुपये के आसपास ये स्टॉक जो है चलता हुआ नजर आ रहा था। आप देख सकते हैं यहाँ पर दो सौ रुपये के आसपास ये स्टॉक था और उसके बाद जो अच्छा मोमेंटम इसने पकड़ा और नौ सौ रुपये के आसपास स्टॉक जो है पहुँचता हुआ नजर आया। वहाँ से स्टॉक जो है अगेन डाउन साइड होता हुआ छः सौ रुपये के आसपास अभी ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। तो ऑलमोस्ट ऊपर के लेवल से थर्टी परसेंट के आसपास का जो है करेक्शन हो चुका है। तो किस टाइप के जो चार्ट पैटर्न है उसको ये फॉलो कर रहा है, कहाँ पर हमें इसे लेना चाहिए, अगर लेना है तो क्या ट्रेडिंग और या इन्वेस्टमेंट, बट लेवल्स देखना काफ़ी जरूरी होता है कि कहाँ पर ये सपोर्ट लेगा, कहाँ पर रेजिस्टेंस फेस कर रहा है और क्या टारगेट्स निकाल के दे सकता है। तो सबसे पहले बात करते हैं वीकली चार्ट के ऊपर आरएसआई की। 36.90 के आसपास की आरएसआई है, जो कि काफ़ी वीक स्ट्रक्चर को शो कर रही है कि इस टाइम चार्ट स्ट्रक्चर काफ़ी वीक हो चुका है। अगर हम बात करें इसके चार्ट पैटर्न को तो आप देखेंगे इस लेवल के आसपास हमेशा ही इसने जो है रेजिस्टेंस फेस किया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर इस लेवल के आसपास ही रेजिस्टेंस फेस करता हुआ नजर आया और इस लाइन के आसपास ये हमेशा ही सपोर्ट लेता है। आप देखिए यहाँ पर स्टॉक जो है सपोर्ट लिया, अगेन यहाँ पर सपोर्ट लिया। अभी स्टॉक जो है इससे ऊपर काम कर रहा है क्योंकि इस लाइन के आसपास ये स्टॉक जो है दो लाइन्स हैं इसके नीचे की, सबसे पहले इसी लाइन के आसपास आता है और उसके बाद जो है अगर इसे ब्रेक करता है तो इस लाइन के आसपास जाता है। तो आप देखिए पहले इसी लाइन से ये वापस हुआ था, अगली बार जब इस लाइन के आसपास आया तो इसको ब्रेक किया तो नीचे वाली लाइन पे सपोर्ट लिया। नेक्स्ट टाइम अगेन देखिए जब आया यहाँ ब्रेक किया तो नीचे वाली लाइन पे सपोर्ट लिया। अब अगेन जो है ये ऊपर वाली लाइन के आसपास आ चुका है, हो सकता है कि इसको ब्रेक करे पहले की तरह और नीचे वाली लाइन के आसपास ही सपोर्ट लेता हुआ नजर आए। तो आप देखेंगे कि पूरा का पूरा चार्ट पैटर्न आपको इस टाइप से दिखाई देगा। ऊपर भी जो है इसकी दो लाइन्स बनती हैं, जो पहला पहली लाइन है हमेशा ही उसके ऊपर ये इसने रेजिस्टेंस फेस किया है और जब इसको इसने ब्रेकआउट किया है तब ऊपर वाली लाइन को ये टच करता हुआ नजर आया है। तो इस टाइप से पूरा का पूरा चार्ट पैटर्न आपको दिखाई देगा। तो अब हमें बात करनी है कि इस टाइप से जो आपको थोड़ा और इनलार्ज करके देखेंगे तो इस टाइप से पूरा का पूरा चार्ट पैटर्न दिखाई देगा। यहाँ पर एक अच्छा कंसोलिडेशन उसका हुआ था और जैसे ही इस लाइन को इसने ब्रेक किया तो नीचे के लाइन के आसपास आता हुआ नजर आया। अभी इसके ऊपर सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है। तो इसको थोड़ा इनलार्ज करके देखें तो इस टाइप से पूरा का पूरा चार्ट पैटर्न दिखाई देगा डेली चार्ट के ऊपर। डेली चार्ट पे आरएसआई जो है thirty seven point nine five thirty eight के आसपास है, ये भी वीक होता हुआ नजर आ रहा है। अभी आप देखेंगे थोड़ा सा इसे इनलार्ज करके देखें तो यहाँ पर जो स्टॉक है सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है। अभी इस लेवल को ब्रेक नहीं किया है, क्लोजिंग इसके ऊपर ही आती हुई नजर आई है। अगर इस लेवल को ब्रेक करता है जो बनता है 594 के आसपास का, अगर इसको ब्रेक करके क्लोज नीचे करता है तो ये स्टॉक जो है और भी कमजोर होता हुआ नजर आएगा। तो पहला जो लेवल होगा इसका 574 के आसपास का होगा, then 552 के आसपास भी ये स्टॉक जो है फिसलता हुआ नजर आ सकता है, जो कि यहाँ पर सपोर्ट बनती है। तो उसके बाद हम रिव्यू करेंगे कि यहाँ से अगर ये बाउंस बैक करता है या कंसोलिडेट करता है इस लाइन के आसपास तो काफ़ी अच्छा है। तो जो पहला जो इसका रेजिस्टेंस लेवल होगा उसको हम देखते हैं टू आवर्स चार्ट के ऊपर। तो आप देखिए टू आवर्स चार्ट हमने यहाँ पर लगा रखा है और क्लियरली आपको ये चीज़ें दिखाई दे रही हैं कि स्टॉक ने काफ़ी बार इन लेवल्स के ऊपर जाने की ट्राई की है बट इसके ऊपर नहीं जा पाया है। तो पहला रेजिस्टेंस लेवल जो होगा 624 के आसपास का निकल कर आता है और then 650 के आसपास का निकल कर आता है। 620 से 24 इस जोन को निकालना इसके लिए काफ़ी अहम है, तभी ये स्टॉक जो है ऊपर जा सकता है। ऊपर के लेवल पे 650 इसका सपोर्ट जोन होगा, जो रेजिस्टेंस जोन होगा, उसके बाद 678 के आसपास का। तो अभी तो नीचे की हम बात करें तो आप देखेंगे कि जो सबसे पहला लेवल है वो 586 के आसपास का बनकर आता है। अगर इसको ये प्रोटेक्ट कर लेता है और ऊपर की तरफ चलना स्टार्ट करता है तो 620 से लेकर 624 का आसपास का रेजिस्टेंस जोन है। और नीचे के लेवल जैसे मैंने आपको बताया, अगर ये जहाँ से फिसलता हुआ नजर आया और इस लाइन को टच करता है तो 552 के आसपास के लेवल्स दिखाता हुआ नजर आ सकता है। तो बिल्कुल आप इसके अंदर ट्रेडिंग कीजिए या इन्वेस्टमेंट कीजिए, पर इन लेवल्स को आप अपने चार्ट के अंदर जरूर लगा के रखिए ताकि आपको ये पता रहे कि किस लेवल के ऊपर आपको स्टॉक को ऐड करना है और किन लेवल्स के ऊपर आपको स्टॉक को वॉच करना है निकालने के लिए या ब्रेकआउट देखने के लिए। तो इनको अपने चार्ट के अंदर लगा के रखिए अगर इसके अंदर आप ट्रेडिंग कर रहे हैं या इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। नीचे के लेवल पे ध्यान जरूर रखिए, एक स्टॉप लॉस जरूर लगा के रखिए 552 के आसपास, क्योंकि अगर वो लेवल ब्रेक होता है तो स्टॉक काफ़ी ज़्यादा वीक हो सकता है। Thank you, धन्यवाद।